Drishti IAS के डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है INS Vagsheer होगा launch. Mazagon Dock Shipbuilders Limited यानी MDL आज यानी 20 अप्रैल 2022 को मुंबई में INS Vagsheer लॉन्च करेगा। यह पी सेवेंटी फाइव स्कॉर्पियन परियोजना के तहत छठी पनडुब्बी है। INS Vagsheer समुद्री परीक्षणों से गुजरेगा और मार्च 2024 तक नौसेना के बेड़े में शामिल होने की उम्मीद है। जान लेते हैं INS Vagsheer के बारे में। यह एक डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बी है। यह मुख्य रूप से एक हमलावर पनडुब्बी का प्रकार है। इसे विरोधी नौसैनिक जहाजों को निशाना बनाने और डुबोने के लिए बनाया गया है। इसे दुनिया की सबसे उन्नत पारंपरिक पनडुब्बियों में से एक माना जाता है। यह शक्तिशाली हथियारों और सेंसर से लैस है। यह समुद्र की सतह के ऊपर या नीचे किसी भी खतरे को बेअसर कर सकता है। अब जान लेते हैं पी सेवेंटी फाइव स्कॉर्पियन परियोजना के बारे में। प्रोजेक्ट 75 यानी पी सेवेंटी फाइव की परिकल्पना अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे में आई के गुजराल के प्रधानमंत्री के कार्यकाल में की गई थी। पी सेवेंटी फाइव के तहत केंद्र सरकार 24 पनडुब्बियां चाहती थी। एक साल बाद उन्होंने 4 स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियों के लिए एक फर्म के साथ बातचीत की, जिनमें से 2 को मझगांव डॉक में बनाया जाना था। बाद में 2 प्रोजेक्ट तैयार किए गए, प्रोजेक्ट 75 और प्रोजेक्ट 75 आई। 6 पनडुब्बियों पर हस्ताक्षर करने का ठेका मुंबई के मझगांव डॉक को 6 अक्टूबर 2005 को दिया गया था और डिलीवरी 2012 में शुरू होनी थी। INS Kalvari, INS Khanderi, INS Karanj और आईएनएस वेला को पहले ही डिलीवर किया जा चुका है और INS Vagir का समुद्री परीक्षण चल रहा है। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.